ऐसे आप सभी तासा करती है। आप सभी ठीक होंगे सी देखिये गीर कोरा । मैं बहुत आज प्यारीश्टी टीजिए ब्लॉग ले कुछ पैसे अर्निंग करती हूं तो मेरे जो सुरी बहुत पैसे में भाज्व में भी रखती हूं कभी बच्चे को या कभी हस्बेन को लगते हैं तो देती हूं तो उसमेंसरे और बचा कि मैं मेरेस्बेन के लिए थोरा बहुत मैं पैसे सैड में रखी हूँ क्योंकि मेरे हस्मेन ऐसे हैं friends कि मेरे उपर या मेरे बच्चे के उपर जितना चाहे उतना पैसा खर्च कर लेते हैं पर खुद के उपर कुछ एक ही रुपया खर्च नहीं करते हैं तो इसलिए मुझे लगता है कि मैं मेरे हस्बेन के लिए खरीदी करूँ तो यहां पर देखे फ्रेंस मैं यह सब जो काम करके थोड़ी बहुत जो अर्निंग करके बचा के रखती हूं पैसे तो वही मैं उसी से मैं आज दो से तीन महिने हो गए थे मुझे इस पैसे को बचा क के फिरेंस तो मुझे लगा कि अब दिपावली भी आये हैं और मेरे हस्बेन के लिए नया कपरा मैं लेती हूं तो फिरेंस तो आई आप सभी भी मेरे साथ चलिए मैं जो मेरे हस्बेन के लिए कपरा खरीदी करने वाली हूं तो आप सभी भी देखिए यहां पर देखिए मैं जो है शोप पर आ गई हूँ और मैं जो गारे शीखने आती हूँ तब उसी वक्त मैं आई हूँ क्योंकि हस्मेन को बता नहीं है कि मैं उनके लिए कपरा खरीदी करने वाली हूँ तो इस शोप में आई हूँ मेरे husband के लिए कपरा खरीदी करने तो यहां पर देखिए मैं husband के लिए यह सट निकालके रखी हूँ इस तरह से देखिए और यह उपर वाला मुझे नहीं पसंद आए और मैं नीचे वाला ही लेने वाली हूँ friends यहां पर देखिए यह blue सट जो है यहीं लेने वाली हो और इसके उपर एक फुल पेंट है वो आते हैं पर मेरे हस्पेंट को वो जो है नहीं बैठा तो मुझे रहा मुट जो है पुरा खराब हो गया था फ्रेंट्स दो से तीन दिन हो गया शोपिंग करके पर यहां पे देखे यह जो सट है यह मैंने सेलेक्ट किये हैं मेरे हस्पेंट के लिए और नहीं बैठा उनको तो फिर मुझे और उनकी नप का था भी नहीं मेरे हस्पेंट के नंपका तो मेरा दो दिमागे हिल गया तो इस वज़े से यह प्रूपेंट को रिटन करके मुझे दूसरा लेना परा जीन्स और यहां पर मैं जीन्स दो दो प्रेंट लेने वाली थी मैं इस तरह से देखिये एक यह वाला और यहां पर जीन्स जो मैं पहले से यहां पर देखिये यह तो कोशली तो है फ्रेंस पर मुझे पसंद आये थे तो इस वज़े से मैं मेरे हस्पेन के लिए लिए थी यह देखें तो यह भी और वो जो फुल्पेंट है वो लेकिन उनको नहीं बैठा बोल कि मैं चेंज करी फिर उससे भी कोशली मुझे दूसरा जिन्स लेना परा फ्रे क्लाइन्ट थे वह आ गए थे पीछे पीछे फिर मेरे साथ जो फ्रेंटज मेरे जो क्लाइन्ट थे वह पीछे-पीछे आ ख दया झाला गया और मेरे हस्पीन का जो radio som मैं कप्रा जब लाई थी तो तब का आप सभी के साथ नहीं शेयर कर पाई तो अभी दिपावली में जब पहनने वाले हैं तो आप सभी को दिखाऊंगी तो चलिए फ्रेंज येस्ट ब्लोग में मिलती हूं तब तक के लिए बाए आप सभी कैसे हैं कमेट में जरूर बतते है वेगफ दिन्स